नमस्कार, मैं विक्रम सिंह, निदेशक मौसम केंद्र देहरादून से। उत्तराखंड के लिए मौसम की बात करें, आज 28 दिसंबर हो गई है। तो जैसे पहले भी बोला गया था कि उनतीस और 30 दिसंबर में एक पश्चिमी विक्षोभ निकलेगा तो अब उसका असर जो है उत्तराखंड में भी उनतीस और 30 तारीख में देखने को मिल रहा है। और उसकी वजह से आप देखेंगे कि जो हमारे अंदर के डिस्ट्रिक्ट है, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और देहरादून डिस्ट्रिक्ट का भी जो हिली रीजन है तो इसमें विशेषकर जो है कुछ जगहों में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी वो देखने को मिलेगी आपको उनतीस तारीख को। जो हमारे और हिली रीजन्स है, चाहे वो गढ़वाल के है, चाहे कुमाऊं रीजन है तो उसमें भी कहीं कहीं पर हल्की या बहुत हल्की बारिश बर्फबारी कहीं कहीं पर उनतीस को वहाँ पर भी देखने को मिलेगी। इसके साथ ही जब आप तीस को जाएंगे तो एक्टिविटी थोड़ी कम हो जाएगी, लेकिन फिर भी हल्की या बहुत हल्की जो बारिश और बर्फ़बारी है तीस तारीख में भी, वो कहीं कहीं पर हिली रीजन में वो देखने को मिलेगी। जहाँ तक बर्फ़बारी का सवाल है, चाहे वो उनतीस में या तीस में है, जो तीन हज़ार मीटर या उसके आसपास के क्षेत्र है या उससे अधिक ऊंचाई के क्षेत्र है तो वहाँ पर वो देखने को मिलेगी। तो जो पर्यटक आ रहे हैं उनके लिए एक अच्छा अवसर होगा, जो तीन हज़ार मीटर या उसके आसपास के क्षेत्र है वहाँ पर बर्फ़ देखने के लिए। और साथ ही जो मैदानी क्षेत्र है उसमें कोहरा जो है पिछले दो दिन से भी काफ़ी बना हुआ घना कोहरा जो है और शीत दिवस वाली स्थिति बनी हुई है। तो ये स्थिति दो से तीन दिन आगे भी रहने वाली है मैदानी क्षेत्रों में। तो वहाँ पे कोहरा बना रहेगा और दिन में जो तापमान है वो कम रहने वाला है, शीत दिवस वाली स्थिति रहने वाली है कुछ जगहों में, खासकर जो हमारे हरिद्वार और उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट है। तो आ, साथ ही जो आवागमन है उसमें भी जो हरिद्वार और उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट है तो कोहरे की वजह से कहीं ना कहीं प्रिकॉशन लोगों को लेना चाहिए जब मूवमेंट कर रहे हैं। और जो स्पीड है उसको कंट्रोल में रखें, साथ ही जो फॉग लाइट्स वगैरह उसका भी प्रयोग करें जिससे एक्सीडेंट से बचा जा सके। तो ये मैं कहना चाहूँगा। तो दो से तीन दिन है जो एक्टिविटी इसी तरह की है। फिर इकतीस से आगे जो पश्चिमी विक्षोभ है ख़त्म हो जाएगा, लेकिन तापमान जो है वो गिरेंगे, चाहे पहाड़ों में की बात करें या मैदानी क्षेत्रों में जैसे कोहरा रहेगा तो उसकी वजह से खासकर दिन के तापमान वो कम रहने वाले हैं। हालांकि इकतीस से आगे जो है जो बारिश या स्नोफॉल की एक्टिविटी वो ख़त्म हो जाएगी, पश्चिमी विक्षोभ वो निकल जाएगा। तो यही मैं कहना चाहूँगा। नमस्कार।